नमस्कार साथियों, ganipur मैथ क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। और सभी ज़्यादातर स्टूडेंट हमारे एमपी के हैं, तो सभी कह रहे थे सर मध्य प्रदेश के फेमस पर्सनालिटी हैं उनकी वीडियो आप डालें। तो ये मैं आपके लिए लेकर आया हूँ मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध व्यक्तियों की जो सूची है कंप्लीट, क्या-क्या प्रसिद्ध है वहाँ का। और उसके बाद आपको सुबह एक दसवीं की और बच गई है अभी भी, तो दसवीं की आपको कुछ देर बाद मिल जाएगी, मतलब कल, कुछ दिन का मतलब सिंपल बहुत सोचो कल, कल आपको मिल जाएगी दसवीं की वीडियो। और इसके अलावा मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध व्यक्ति और प्रसिद्ध स्थान, स्थान की आपको मैं नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट पार्ट में आपको कंप्लीट करवा दूंगा। स्थानों के बहुत सारे प्रश्न हैं, व्यक्तियों के भी काफ़ी प्रश्न हैं, इसमें टॉप फिफ्टी क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है। तो अब देखें यहाँ पर आप सभी साथी एक बार वीडियो को लाइक कर दिया करें और सभी को शेयर कर दो जितने भी आपके साथी हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आप सभी बहुत अच्छे कर रहे हैं और सभी को चार तारीख या पाँच तारीख जो एग्ज़ाम देने वाले हैं सभी को बेस्ट ऑफ लक। कुछ के एग्ज़ाम छः को भी है, उन सभी को भी बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। तो इसके अंदर आपने जितने भी अब तक के जितने पार्ट किए हैं हमने चालीस पार्ट हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। एक से लेकर के चालीस तक का आप एक बार स्पीड से रिवीजन कर लें और फिर आप एग्ज़ाम दें। निश्चित रूप से आपको एग्ज़ाम में सारे प्रश्न आप अटेंड कर पाएंगे, ठीक है। और सभी साथी जो लाइव हैं ध्यान रखें, प्रश्नों के उत्तर आपको आते हैं तो आप करंट्स तुरंत आप दे दी करें, ठीक है, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस रहती है कि हाँ सर मुझे ये आता है, ठीक है। जिनका भी मैं नाम नहीं ले पाता हूँ उनको आप कमेंट्स कर दिया करें, जिससे कि उनका नेक्स्ट वीडियो में उनका नाम मैं ले सकूँ। और पिछली जो क्विज के सबसे अच्छे थे, एक तो दिव्या है, एक बाजीगर जिसका नाम था दिव्यांशु, बहुत अच्छा है ये भी, साक्षी है, सुमित, सुमित ने काफ़ी अच्छा व्यू दिया था, और बाकी एक और है वो मुझे नाम ध्यान ही नहीं आता उसका, हाँ मोहित, मोहित ने भी अच्छा किया है, ठीक है। तो ये स्टूडेंट ऐसे हैं जो नए हैं लेकिन फिर भी आप ये काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस कर रहे हैं इस समय। और सोम, सोम तो खैर हमारी इस, उसका भी टॉपर है और सबसे ब्रिलियंट स्टूडेंट है हमारी इसका क्विज का, तो वो सौ प्रतिशत स्टेट लेवल तक क्या नेशनल लेवल तक जाएगा वो। सोम है, राकेश है, पूर्वा, आरुष, रिया, भरत, दीपेश, साक्षी, नंदनी, नर्मदा, ओम, शुभम, गौरव, मोहिनी, प्राची, आदर्श, आकाश, मोहित, प्रिया, अमरदीप, अंजलि, कन्हैया, सत्यम, विशाल, राजेंद्र, तनिष्क, मुकेश, अभिजीत बा और आशिक, मीना कुमारी, शिव कुमार, हेमराज, सुमित, दीपेंद्र, रोहित, खुशी शर्मा, यश कुमावत, ये सभी स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने ब्लॉक लेवल पर फर्स्ट स्थान प्राप्त किया है। और कुछ स्टूडेंट हैं जैसे साक्षी है, उन्होंने डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी पहला स्थान प्राप्त किया है। ठीक है, तो अब यहाँ पर आप कुछ मध्य प्रदेश के फेमस स्थान हैं उनको आप यहाँ पर देखें। पहला जो प्रश्न है इसका वो है, निम्नलिखित में से किसे तानसेन सम्मान नहीं मिला? तो ये एम पी एस 2019 में पूछा गया प्रश्न है। ऐसे ही आपको फेमस नाम वहाँ पर दिए जाएंगे। ऐसा है नहीं कि आपकी कोई बेहतरीन कंपटीशन एग्जाम हो जिसके अंदर आपको पुरानी किस तरह की जीके पूछेगा। तो ये है मांगूबाई कुदरकर को दिया गया है, भीमसेन को दिया गया है, गिरजा को दिया गया है, राम स्वरूप वर्मा को नहीं दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, सरोज सम्राट के नाम से विख्यात कौन है? पटवारी 2019 एमपी में आया है सरा, सरोज सम्राट के। इससे आप कमेंट्स करें, एमपी वाले जितने भी साथी हैं सभी कमेंट्स करें। हाँ ठीक, काफ़ी आंसर सही है। इसका जो आंसर है वो है बाबा अलाउद्दीन खां। ये सरोज सम्राट के नाम से विख्यात है बाबा अलाउद्दीन खां। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, ये है प्रसिद्ध शास्त्रीय संगीत गायिका बेगम असरगी बाई मध्य प्रदेश की किस जगह से संबंधित है? तो आप ये भी ध्यान रखोगे कि ये जो गायिका है मध्य प्रदेश की शास्त्रीय संगीत की गायिका है, ये किस जगह से संबंधित है? तो ये जो संबंधित है वो है टीकमगढ़ से। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, टॉप फिफ्टी है इसके अंदर। तानसेन का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था? तो तानसेन का जन्म आप कमेंट्स करें, तानसेन कहाँ के थे? जो कि अकबर के अखर अकबर था उसके नवरत्नों में शामिल थे ये। ठीक है, नवरत्नों में शामिल थे तानसेन जो कि गायक गायक थे। और ये थे कहाँ के? चलो अच्छा आंसर दिया काफ़ी ने, ग्वालियर के। नेक्स्ट प्रश्न है, ओम प्रकाश चौरे चौरसिया मुख्यतः किस क्षेत्र से संबंधित है? ठीक है, एक राकेश मिश्रा और एक एक और है एक और है मिश्रा। काफ़ी कमेंट्स कर रहे हैं कि सर ये वीडियो डालो, तो बेटा अब आप इसे देख सकते हो। टॉप फिफ्टी प्रश्न है जो कि आपके मुख्य व्यक्तित्व के हैं, और अगली जो वीडियो है उसके अंदर आपको स्थानों से परिचित करा दूंगा मैं। ओम प्रकाश चौरसिया मुख्यतः किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो ये हैं संतूर वादक से। नेक्स्ट प्रश्न है, मधु यादव मध्य प्रदेश की प्रमुख खिलाड़ी है, यह किस खेल से संबंधित है? मधु यादव है वो मध्य प्रदेश की प्रमुख खिलाड़ी है, इसका जो खेल से संबंधित है वो है हॉकी से। नेक्स्ट प्रश्न, संध्या अग्रवाल किस खेल की प्रसिद्ध खिलाड़ी है? संध्या अग्रवाल किस खेल की प्रसिद्ध खिलाड़ी है? तो ये है क्रिकेट की।
नेक्स्ट प्रश्न, बिरजू महाराज किस नृत्य के सम्राट कहे जाते हैं? तो बिरजू महाराज बिरजू महाराज है वो नृत्य नृत्य करते हैं और वो किसके नृत्य के हैं वो सम्राट कहे जाते हैं? वो है आपके कथक के, कथक नृत्य के। नेक्स्ट प्रश्न, इनका जन्म 25 दिसंबर 1926 को ग्वालियर में हुआ। तीन बार देश के प्रधानमंत्री बने और मेरी इक्यानवे कविताओं की रचना ये है। ठीक है, तो आप तीन बार प्रधानमंत्री बनने वाले सिर्फ एक ही हैं इसके अंदर, अटल बिहारी वाजपेयी। ठीक है, तो ये आपका नहीं, अटल बिहारी वाजपेयी ने ये सीधी, इसका जो आंसर है वो है डी मनमोहन सिंह। डॉक्टर मनमोहन सिंह है, लेकिन ये कह रहे हैं कि तीन बार देश के प्रधानमंत्री बने। बेटा तीन बार तो खैर मनमोहन सिंह नहीं बने हैं, दो बार जरूर रहे हैं प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह। लेकिन आप इसे कमेंट्स करें कि कौन से का है, अटल बिहारी वाजपेयी है या फिर मनमोहन सिंह है, थोड़ा कन्फ्यूजन है, इसको आप देख सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, वर्ष 1980 में राज्य के मुख्यमंत्री रहे अर्जुन सिंह का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ? तो अर्जुन सिंह है उन जो उनका जन्म हुआ है सीधी में। नेक्स्ट प्रश्न है, भूतपूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा का जन्म मध्य प्रदेश के किस स्थान पर हुआ? जो राष्ट्रपति है भूतपूर्व डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, इसका जन्म स्थान मध्य प्रदेश के कहाँ पर हुआ है? वो है भोपाल में। नेक्स्ट है, विजय राजे सिंधिया वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में किस राज्य से लोकसभा के लिए चुनाव लड़ी थी? तो ये लड़ी थी गुना से। ध्यान रखें, विजय राजे सिंधिया गुना का हमारे पास एक स्टूडेंट भी है, वो भी कमेंट्स करें कौन है वो। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने मुरैना जिले में एक गांधी आश्रम की स्थापना की है? तो मुरैना के भी स्टूडेंट हैं और ये की है सुब्बाराम ने। ध्यान रखेंगे आप, सुब्बाराम गवर्नर है RBI के। नेक्स्ट प्रश्न, मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध कवि व लेखक जो नौ बार फिल्म फेयर पुरस्कार से पुरस्कृत हो चुके हैं, ये एमपीपीएस 2014 में आया है, लेकिन अच्छा प्रश्न है। तो ये हैं जावेद अख्तर, जो कि एमपी के हैं। जावेद अख्तर एक संगीतकार लेखक हैं, गीतकार भी हैं। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन भोपाल गैस कांड में बेरोजगार हुए गैस पीड़ित महिलाओं को रोजगार और अधिकार दिलाने हेतु चर्चित रही? तो ये जो चर्चित रही है वो है रईसा खान। ध्यान रखेंगे आप, बहुत है कि भोपाल गैस कांड में आपको ये फेमस भी है ये प्रश्न कि भोपाल गैस कांड की घटना हुई थी, वहाँ पर बेरोजगार और गैस पीड़ित महिलाओं को रोजगार और अधिकार दिलाने हेतु चर्चित कौन रही थी? रईसा खान। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने चंबल घाटी में डाकुओं के आत्मसमर्पण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? चंबल घाटी के डाकुओं में आत्मसमर्पण में भूमिका निभाई है, वो निभाई है सुब्बाराम ने। ठीक है, ये अलग सुब्बाराम हो सकता है, RBI का नहीं हो सकता क्योंकि इसने भूमिका निभा रहा है यहाँ पर ये डाकुओं के। अशोक कुमार ने फिल्म किस फिल्म में से अपना अभिनय सफर शुरू किया? तो अशोक कुमार है जिनका संबंध एमपी से ही है और इन्होंने किया है सफ़र नैया से। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध कवि लेखक जो नौ बार फिल्म फेयर से पुरस्कृत हो चुके हैं, नौ बार ध्यान रखो, और जो एमपी के ही हैं वो हैं वो हैं जावेद अख्तर, जो संगीतकार गीतकार हैं। नेक्स्ट है, कुमार गंधर्व का वास्तविक नाम क्या था? तो कुमार गंधर्व है, उनका जो वास्तविक नाम है वो है शिवपुत्र। अगला प्रश्न है, व्याकरण की मान्य रचयिता किसे माना जाता है? तो व्याकरण के मान्य रचयिता हैं वो माने जाते हैं कामता प्रसाद गुरु को। ध्यान रखेंगे आप, व्याकरण के मान्यता रचयिता कामता प्रसाद गुरु। नेक्स्ट प्रश्न है, बाल साहित्य पुरस्कार बारह वर्ष दो तक आयु तक के निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार है? तो एमपी का ये पुरस्कार है, ठीक है, ये इसका आंसर है सी, रविशंकर शुक्ल के पुरस्कार है ये। नेक्स्ट है, व्यंग्य, ललित निबंध, संस्मरण, रेखाचित्र, यात्रा, आत्मकथा, डायरी, पत्र और रिपोर्टाज विधाओं में कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? ये ध्यान रखोगे, आत्मकथा, डायरी, पत्र, रिपोर्ट, संस्मरण, लेखा या चित्र, व्यंग्य, इसमें जो पुरस्कार दिया जाता है वो दिया जाता है प्रधुमलाल पुन्नालाल बक्की पुरस्कार। ध्यान रखेंगे आप, ये एमपी के पुरस्कार हैं। अगले हैं, इंदौर घराने की शैली के प्रवर्तक किसे माने जाते हैं? मोस्ट प्रश्न, इंदौर घराने की शैली के प्रवर्तक किसे माने जाते हैं? ये माने जाते हैं चक्रधर सिंह को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा चित्रकार मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है? तो ये है डी, रमेश गुजराल, बाकी सारे ये मध्य प्रदेश के हैं तीनों। ठीक है, अगला है, हबीब तनवीर किस विधा के लिए प्रसिद्ध है? तो हबीब तनवीर है वो है रंगकर्म के लिए। नेक्स्ट है, बाज बहादुर किससे संबंधित है? बाज बहादुर, तो बाज बहादुर है वो है चित्रकार से। बिल्कुल, बाज बहादुर आपको मैं बता दूं, ये चित्र शैली के जो हैं हमारे इधर बाड़मेर, बीकानेर, मेवाड़ चित्र शैलियाँ हैं, उनके प्रसिद्ध चित्रकार हैं ये बाज बहादुर, लेकिन इनका संबंध मध्य प्रदेश से है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति भारतीय प्रशासनिक सेवा से त्यागपत्र देने के बाद मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री, बिहार का राज्यपाल बना? वेरी वेरी मोस्ट प्रश्न, ऐसे प्रश्न आपसे आ सकता है। ठीक है, तो वो जो इंसान है वो है इनमें से कोई नहीं है, इसका आंसर सी डी, बाकी ये सब हैं। मतलब प्रथम मध्य बना है, ऐसा कोई भी नहीं बना है। गोविंद नारायण, और यदि कोई बना हो तो कमेंट्स करें मुझे आप। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति बिहार, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश का राज्यपाल रहा? तो तीनों का जो राज्यपाल रहा है वो है मोहम्मद शफी कुरैशी। बिहार का, मध्य प्रदेश का और उत्तर प्रदेश का राज्यपाल रहा है। और अगला है, निम्नलिखित में से किसने कृष्णा कृष्णानयन और अनुदिता पुस्तकों का लेखन किया? तो ये जो लेखन किया है वो है द्वारिका प्रसाद मिश्र ने। कृष्णानयन और अनुदिता पुस्तकों का लेखन है द्वारिका प्रसाद मिश्र। ये फेमस बुक है इसलिए इनको यहाँ पर दिया है। निम्नलिखित में से किसने पीस ऑफ माइंड पुस्तक की रचना की थी? एक बुक भी आपसे पूछ सकता है क्योंकि आपकी घटना है ये सामयिक। तो तीस में है Uma Bharti, peace of mind की पुस्तक के लेखक है उमा भारती। अगला है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म असंगत है? ठीक है, तो ये है अर्जुन सिंह है सीधी के, उमा भारती टीकमगढ़, कैलाश चंद्र जोशी विदिता जोशी है वो विधि विदिशा के, प्रकाश चंद्र कोठारिया झालरा पाटन के। तो इसका जो आंसर है वो है कैलाश चंद्र जोशी सा, ये विदिशा का है, ये इसका गलत आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति भोपाल स्टेट का मुख्यमंत्री और भारत का राष्ट्रपति रहा? ये प्रश्न अच्छा है कि भोपाल स्टेट का मुख्यमंत्री रहा है और वो भारत का राष्ट्रपति भी बना है, तो ऐसा व्यक्ति है बेटा डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने Congress approach to international affair पुस्तक की पुस्तक लिखी थी? तो ये लिखी है डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा ने, जो कि हमारे क्या हैं, राष्ट्रपति। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे क्योंकि इनका संबंध किससे, एमपी से, जो पहले मुख्यमंत्री रहे थे, बाद में ये राष्ट्रपति बन गए। निम्नलिखित युगों में से कौन सा युग्म असंगत है? साहित्य देवता माखनलाल चतुर्वेदी और जिंदगी गुल्लाराम रमजू, कादम्बनी राजेंद्र प्रसाद, ये गलत है कादम्बनी। ठीक है, देवी पुरस्कार सिंह शिव मंगल सिंह सुमन। नेक्स्ट है, अभिनेता अशोक कुमार का वास्तविक नाम क्या था? तो अभिनेता अशोक कुमार है, इसका संबंध भी एमपी से है, तो इसका जो सब वो है वास्तविक नाम वो है कुमुद लाल गांगुली। नेक्स्ट है, सबसे अधिक समय तक मध्य प्रदेश का विधानसभा अध्यक्ष कौन रहे थे? तो सबसे अधिक तक अधिक समय तक के मध्य प्रदेश के जो विधानसभा अध्यक्ष रहे हैं वो है राजेंद्र प्रसाद शुक्ला। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे तानसेन सम्मान नहीं मिला? तो ये है, ये एमपीएस तो 2014 में बार बार आया था ये प्रश्न, इसलिए इसको बार वापस रिपीट किया है। यह है राम स्वरूप वर्मा। बाकी मांगूबाई, भीमसेन और गिरजा तीनों को ये पुरस्कार मिल चुका है।
अगला है, निम्नलिखित में से प्रदेश की किस महिला को युवा वैज्ञानिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये जो किया गया है वह है रोहिणी भंवर को। ठीक है, नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश सरकार की लाडली लक्ष्मी योजना की पहली हितग्राही बनने का सौभाग्य किसे मिला? तो हितग्राही का सौभाग्य जो मिला है वो मिला है लक्षिता जैन को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश की किस महिला को हॉस्टन विश्वविद्यालय टेक्स टेक्सास टेक्सास अमेरिका का प्रेसिडेंट और चांसलर नियुक्त किया गया था? ये ध्यान रखो, ऐसे ये है कि इंटरनेशनल है थोड़ा सा। और चालीसवां जो प्रश्न है उसका जो आंसर है वो है डॉक्टर रेणु खटोड़। ध्यान रखेंगे ये अमेरिका के का प्रेसिडेंट और चांसलर नियुक्त किया जा चुका है। अगला है, मध्य प्रदेश के किस रंगकर्मी को वर्ष 2007 में फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान office of the order of arts and tailor, ये फ्रांस का सबसे प्रसिद्ध तो वो है अवार्ड, जैसे हमारा भारत रत्न होता है इस तरह से फ्रांस का है ये, इससे नवाजा गया है। तो तो सर्वपुरुष सबसे बड़े सम्मान से नवाजा जाता है, तो उसका थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखें आप। ये है जो रखा है वो है हबीब तनवीर को। तो हबीब तनवीर है जिसे फ्रांस के सबसे प्रतिष्ठित सम्मान of officer of the art order of arts and leaders letter से नवाजा गया है। तो ये आप ध्यान रखेंगे हबीब तनवीर को। अगला है, पत्रिकाता के क्षेत्र में दिए जाने वाला नरेंद्र तिवारी स्मृति पुरस्कार कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो ये जो की जाती है वो की जाती है इक्यावन हज़ार रुपये। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कबीर सम्मान में कितनी पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है? ध्यान रखिए मध्य मध्य प्रदेश द्वारा कबीर सम्मान में जो राशि प्रदान की जाती है वो की जाती है एक पॉइंट पचास लाख रुपए। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री उमा भारती का जन्म कहाँ पर हुआ है? देखो मध्य प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री महिला मुख्यमंत्री है उमा भारती, हमारे राजस्थान की है वसुंधरा राजे। ठीक है, हमारे राजस्थान की है वसुंधरा राजे सिंधिया, जबकि आपके है वहाँ पर उमा भारती। चौवालीस तो कहाँ की है ये? ये है टीकमगढ़ की। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे तानसेन सम्मान नहीं मिला? वापस तीसरी बार रिपीट हुआ है और ये सबसे ज़्यादा इसे पूछा गया है, इसको ध्यान रखें थोड़ा सा। रामस्वरूप वर्मा, इसमें आप तीन नाम ध्यान रखें, गंगूबाई, भीमसेन और गिरजा को। नेक्स्ट है, किस फिल्म फिल्म अभिनेत्री जया भादुड़ी बच्चन का जन्म मध्य प्रदेश के किस शहर में हुआ? तो जया भादुड़ी बच्चन है, जया बच्चन भादुड़ी, तो आप ध्यान रखो नहीं रखो। मध्य प्रदेश के किस शहर में हुआ है, जो कि अमिताभ बच्चन की पत्नी है जया बच्चन, उनका जन्म हुआ है आपके एमपी में ही जबलपुर में। जबलपुर बहुत फेमस क्षेत्र है, जबलपुर में इसका जन्म हुआ है। अगला है, सत्यनारायण जटिया किससे संबंधित है? सत्यनारायण जटिया किससे संबंधित है? ये जो संबंधित है वो है राष्ट्रीय मजदूर मोर्चा संघ से संबंधित है सत्यनारायण। नेक्स्ट है, पार्श्व गायक और अभिनेता किशोर कुमार का संबंध निम्न में से किस स्थान से है? तो इनका जो स्थान है वो है खांडवा से, ठीक है, अभिनेता किशोर कुमार का। नेक्स्ट प्रश्न है, बाल साहित्य पुरस्कार 12 वर्ष आयु तक कौन सा पुरस्कार है जो एमपी पटवारी 2008 में आया हुआ है? ये है आपका रविशंकर शुक्ल पुरस्कार। ये ठीक है, ये आपके होते हैं टोटल पूरे 50 क्वेश्चन। और किस तरह के आपको प्रश्न लगे हैं ये कमेंट्स करके आप ज़रूर बताएं। और आपकी जो नेक्स्ट क्विज है उसके अंदर कल आपको ये ध्यान रखें, कल जो आपको मिलेगा एक तो 10वीं की कोशिश है और इसके अलावा इसके स्थान हैं, एमपी के कौन-कौन से स्थान प्रसिद्ध हैं वो आ जाएंगे। करंट मैंने आपको इंडिया की करवा रखी है, एक एमपी की करंट और भी आपको एक किसी की भी देख लेना, उसमें क्या अलग-अलग महीने के हैं। और मेरे पास में क्विज की इससे ऑब्जेक्टिव की तरह नहीं है, एक वन लाइन में आपको मैं करवा सकता हूँ उसको। तो यदि वन लाइन की आपको करंट अफेयर चाहिए तो वो मुझे आप कमेंट्स कर देना, ठीक है। वो आपको कल मैं कोशिश करूँगा प्रोवाइड कराने की पूरी। और फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।